Hello friends, makefoodeasy.com में आपका स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं Vegetable Mayoonaise Sandwich, जो कि घर में सभी को बहुत पसंद आते हैं। स्पेशली हमें जब भी बहुत जल्दी कोई ब्रेकफास्ट तैयार करना हो, वो भी विदाउट ऑयल, तो हम इस ब्रेकफास्ट को या स्नैक्स को तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं veg mayonnaise sandwich. Veg mayonnaise sandwich बनाने के लिए हमें चाहिए होगी बहुत सारी वेजिटेबल और मेयोनीज़। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आप देखिए, यहाँ पे मैंने हाफ कप जो है अनियन है, जो कि जिसको मैंने बिल्कुल आप ये देख सकते हैं फाइनली चॉप्ड किया हुआ है। इसी तरह हाफ कप मैंने कैबेज लिए, इसको भी आप देख सकते हैं फाइनली चॉप्ड है बिल्कुल। हाफ कप कैप्सिकम है, ये Carrot है जिसको भी मैंने बहुत फाइनली चॉप्ड किया हुआ है। वेजीज आप अपने मनपसंद अकॉर्डिंग ज़्यादा और कम कर सकते हैं। अगर आपके पास रेड कैप्सिकम हो, येलो कैप्सिकम हो, वो भी आप डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिलाएंगे पहले हम। कॉर्न्स भी आप डाल सकते हैं बॉईल करके। और अब हम इसमें डालेंगे 1 tablespoon black pepper, half tablespoon chilli flakes. Chilli flakes नहीं हो तो आप जो साबुत अपने पास मिर्ची होती है साबुत, उनको आप मिक्सी में ग्राइंड, थोड़ा सा बस कोर्सली ग्राइंड करके यूज़ में ले लीजिएगा। हाफ टेबल स्पून ऑरिगेनो। अच्छे से मिला देंगे पहले हम इसे। आप ये देख सकते हैं, देखने में बहुत सुंदर लग रहा है ये मिक्सचर जो है। बहुत ही जल्दी तैयार होने वाला हमारा स्नैक्स है ये। अब हम इसमें डालेंगे half tablespoon salt. Salt आप अपने अकॉर्डिंग टू डालिएगा। मिक्स करेंगे इसे। और अब हम इसमें डालेंगे 3 to 4 tablespoon mayonnaise. Mayonnaise आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट आप 3 to 4 table spoon तो डालें ही डालें। और आप देख सकते हैं हमारा मेयोनीज sandwich के लिए मिक्सचर जो है रेडी हो चुका है।
ये देखिए मिक्सचर तो हमारा रेडी हो चुका है। तो sandwich बनाना शुरू करते हैं हम। ये देख ही सकते हैं आप, मैंने यहाँ पे 4 ब्रेड की स्लाइस ली हुई है। सबसे पहले हम इस पे लगाएंगे बटर। बटर को इस तरह हम स्प्रेड कर देंगे। बटर हम दोनों स्लाइस पे लगाएंगे। और ये मैंने लिया हुआ है chilli sauce, hot chilli sauce, red chilli sauce है ये। हम इसको भी थोड़ा सा, इसको हम केवल एक स्लाइस पे लगाएंगे। आप चाहें तो Green chutney भी यूज़ में ले सकते हैं, टमाटो सॉस भी यूज़ में ले सकते हैं। अगर आपको Green chutney लेनी हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, जहाँ पे मैंने Green chutney बनाना सिखाया हुआ है, तो आप वहाँ से भी देखकर Green chutney बना सकते हैं। और अब हम इस पर पेस्ट करेंगे अपना सारा मिक्सचर sandwich का। मैंने Red Chilli Sauce थोड़ा सा इसको स्पाइसी करने के लिए लिया है। अगर आप बच्चों के लिए बनाएं तो आप Green chutney या टमाटो सॉस यूज़ में लें। फिलिंग जो करनी है वो अच्छे से करनी है हमें। और हम दूसरे इसको इसके ऊपर इसी तरह हम दूसरा sandwich भी प्रिपेयर कर लेंगे। ये देखिए हमने ब्रेड्स जो हैं तैयार करके रख लिए मिक्सचर से। अब हम sandwich बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा बटर जो है, मैंने यहाँ पे जैसे तवा लिया है, आप चाहें इसको अपने सैंडविच मेकर में भी बना सकते हैं, ग्रिल में भी बना सकते हैं। तो ग्रिल में अगर आप बनाएंगे, आपके पास ग्रिल मेकर हो तो आपका ग्रिल Veg Mayoonaise Sandwich बनकर तैयार हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं ज़रा सा बटर ही बस हमने इस पर स्प्रेड करा है। और अब हम इस तरह से मीडियम फ्लेम पे हम इसको बिल्कुल रोस्ट करेंगे, जिससे अच्छे से हमारा sandwich जो है बिल्कुल क्रिस्पी बने हमारा। पहले हम इसको एक साइड से थोड़ा रोस्ट हो जाने देंगे, फिर हम इसको थोड़ा फ्लिप करेंगे, दूसरी साइड से भी रोस्ट करेंगे। ये आप देख सकते हैं नीचे का हमारा इतने जब तक रोस्ट हो रहा है तब तक हम दूसरी साइड भी बटर लगा देते हैं थोड़ा थोड़ा सा। और किसी भी स्पैटुला से थोड़ा सा इसको इस तरह प्रेस कर दें। इससे क्या होगा, आपके जो sandwich बनेंगे बहुत क्रिस्पी बनेंगे। ये आप देख सकते हैं।
ये आप देखिए, आप दोनों तरफ से देख सकते हैं कितने अच्छे से सिके हुए हैं ये। अगर आपको इसको और सेकना है तो आप आराम से इसको और लो फ्लेम पे करके आराम से सेकिए, तो ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी होंगे खाने में। इस तरह बस थोड़ा प्रेस करते रहें आप इसे। आप देख सकते हैं दोनों तरफ से sandwich जो है हमारे बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम इन्हें दूसरे बाउल में या प्लेट में निकाल लेंगे। इन्हें कट करेंगे हम। आप देख सकते हैं हमारा Veg Mayoonaise Sandwich बनकर तैयार हो चुका है खाने के लिए। इसी तरह से हम, और आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है, आपको आवाज़ ही आ रही होगी इसमें से, बहुत ही क्रिस्पी तैयार हुआ है हमारा sandwich. तो ये देखिए खाने के लिए तैयार हो चुके हैं हमारे Veg Mayoonaise Sandwich. आप अपने घर में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अपने रिव्यूज़ जो हैं makefoodeasy.com पर शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे जब भी मैं कोई रेसिपी अपलोड करूं तो वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलेंगे। तब तक के लिए good bye and take care.